हेलो गाइस, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल HAMARI_VATIKA में। इस वीडियो में मैं आपको दो बहुत ही आसान सी ट्रिक बताने वाली हूँ, जिनको अगर आप यूज़ करते हैं तो आप भी अपने गमले में ऐसे बहुत सारे फूल पा सकते हैं। मेरा ये प्लांट आप देख रहे हैं, इस पर बहुत सारे फ्लावर्स आ रहे हैं, जबकि मैंने इसमें कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र, डीएपी या एनपीके यूज़ नहीं किया है। क्योंकि अगर आप बार-बार उस प्लांट में केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं तो एक तो वो महंगे होते हैं और दूसरा वो मिट्टी की फर्टिलिटी को कम करते हैं। उसकी जगह मैंने अपने इस प्लांट में ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का यूज़ किया है, जिसे बनाना बहुत ही आसान होता है। इसके लिए बस आपको दो चीज़ें चाहिए, एक तो सरसों की खली और दूसरा कंपोस्ट। सरसों की खली और कंपोस्ट को आप इक्वल पार्ट में लेकर रात भर के लिए पानी में भिगोकर सोक करने के लिए छोड़ दें। अगले दिन शाम को जब गमले की मिट्टी पूरी तरह से सूख जाए तब आप उसकी गुड़ाई करके उसमें ये खाद ऐड कर दीजिए। अब बात करते हैं ये खाद आपको डालना कब है। तो ये खाद आपको जब आपके प्लांट में फ्लावरिंग स्टार्ट होने वाली हो उससे पहले ही उसमें ऐड करना है। इसमें मई के स्टार्टिंग में मैंने वो खाद ऐड किया था और उसके बाद हर पंद्रह दिन के गैप के बाद मैं इसमें वही खाद दोबारा ऐड करती हूँ। क्योंकि ज़मीन से पौधे जो होते हैं वो मिट्टी से बहुत से न्यूट्रिएंट लेते रहते हैं, लेकिन अगर गमले में पौधा लगा होता है तो उसे इतने ज़्यादा न्यूट्रिएंट नहीं मिलते हैं जितने उसे चाहिए। इसीलिए प्लांट में ज़्यादा ग्रोथ करने के लिए आपको एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट देने पड़ते हैं। मोस्टली फ्लावरिंग प्लांट्स को ग्रोथ के लिए डायरेक्ट सनलाइट की रिक्वायरमेंट रहती है, तो अपने उस प्लांट को ऐसी जगह रखें जहाँ पर इसे कम से कम चार से पाँच घंटे की डायरेक्ट सनलाइट मिल सके। ये प्लांट मैंने एक छोटे से गमले में लगा रखा है, ये प्लास्टिक के पॉट में लगाया और ये दस इंची का पॉट है और मैंने इसे कटिंग से ग्रो किया था, तब भी ये मेरा प्लांट काफ़ी अच्छा हो गया है। किसी भी प्लांट पे ज़्यादा फूल पाने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप उसकी कटिंग करते रहिए। इस प्लांट की कटिंग मैंने अब से तीन महीने पहले मार्च के लास्ट में की थी। उसके बाद इस पर बहुत सारे नए ब्रांच आई और इस पर जितनी ज़्यादा ब्रांचेस बढ़ती हैं उतने ही ज़्यादा उस पर चांस रहते हैं कि बर्ड्स आएँ। ये देखिए हर ब्रांच पे नई नई बर्ड्स आ रही हैं और ये मेरा प्लांट जो है वो बहुत ही ज़्यादा घना हो गया है। क्योंकि जब ब्रांच पुरानी हो जाती है तो उस पर नई कलियां नहीं निकलती हैं और वो बहुत ज़्यादा लंबी होती जाती है, जिससे वो पेड़ देखने में भी इतना सुंदर नहीं लगता है। ये सिंपल से ट्रिक फॉलो करके आप भी अपने प्लांट पे ज़्यादा फ्लावर्स पा सकते हैं। Thanks for watching.